नमस्कार दोस्तों, देश की सबसे पुरानी स्टैब्लिशमेंट Ordnance Factory Board अब इसका एंड होने जा रहा है क्योंकि सरकार ने ऑर्डर जारी कर दिया है। ये आप देख सकते हो, defence ministry dissolves Ordnance Factory Board, transfers employees assets to seven PSUs. तो बेसिकली क्या किया जा रहा है कि इसका जो पूरा काम है उसको कॉर्पोरेटाइज करने की कोशिश की जा रही है और टोटल सात नए PSUs बनाए गए हैं। सब कुछ मैं आपको वीडियो में बताऊंगा कि यहां पर एग्जैक्टली हुआ क्या है, इसका असर क्या होगा, कंसर्न क्या है, काफी कुछ जानने को है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले अगर आप यूपीएससी या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो सिंपली आप हमारे ऐप को डाउनलोड करिए, वहां पर जाकर जितने भी कोर्सेज हैं आप उसको सही से अवेल कर पाएंगे। चलिए देखते हैं एग्जैक्टली हो क्या रहा है। वैसे तो अगर आपको याद होगा जुलाई के महीने में ही सरकार ने यह निर्णय ले लिया था, लेकिन फाइनली यहां पर जो नोटिफिकेशन है आप देख सकते हो कि official memorandum issued by the department of defence production twenty fourth of September dated बताया जा रहा है और यह ऑर्डर जारी कर दिया गया है जिसके तहत जो Ordnance Factory Board, ध्यान रखिएगा सबसे पुराना एस्टैब्लिशमेंट है, 1775 से आपको देखने को मिलेगा। इनफैक्ट उससे पहले भी है, मैं आपको बताऊंगा इसके बारे में। लेकिन यहां पर फर्स्ट ऑफ अक्टूबर से ये जो Ordnance Factory Board है वो डिसॉल्व हो जाएगा। अब Ordnance Factory Board में अगर आप देखोगे तो टोटल 41 फैक्ट्रीज आपको देखने को मिलती हैं। तो ये 41 फैक्ट्रीज के बजाय अब क्या किया गया है, सात नए जो पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स हैं वो बना दिया गया है। तो इनका जो पूरा कारोबार है वो इन सात नए पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स के अंदर आ जाएंगे। तो चलिए इसके बारे में थोड़ा और अच्छे से समझ लेते हैं। पहले आपको पता होना चाहिए Ordnance Factory Board है क्या एग्जैक्टली। देखिए अभी प्रेजेंट में आप देखोगे तो ये डिपार्टमेंट ऑफ Defence प्रोडक्शन जो मिनिस्ट्री ऑफ Defence है उसके अंदर आता है और टोटल मैंने आपको बताया 41 ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज हैं। और जाहिर सी बात है इसका मेन काम होता है कि जो Defence से रिलेटेड प्रोडक्ट्स हैं उसकी मैन्युफैक्चरिंग की जाए। इसका हेडक्वार्टर आप देखोगे तो कोलकाता में आपको देखने को मिलेगा। ये आप देख सकते हो देश के अलग अलग कोने में, अलग अलग हिस्से में इनकी जो फैक्ट्रीज हैं वो यहां पर मिलती हैं। सबसे पुराना ऑर्गेनाइजेशन इनफैक्ट 1712 से ही इसकी शुरुआत हो गई थी ऐसा बताया जाता है। इनफैक्ट इनका जो मेन काम है वो आपका डेवलपमेंट हो गया, रिसर्च हो गया, प्रोडक्शन हो गया, टेस्टिंग हो गया, लॉजिस्टिक हो गया, जो भी कुछ Defence से रिलेटेड चीजें हैं वो यहां पर इनके द्वारा देखा जाता है। टोटल वर्कफोर्स वैसे तो पहले और ज्यादा हुआ करता था 84,000, अभी करीब 70,000 के आसपास बताया जाता है। और ये करीब आप कह सकते हो कि thirty seventh largest defence equipment manufacturer है वर्ल्ड के अंदर। इसके अलावा यहां पर इन्होंने बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है जो अलग अलग ऑर्गेनाइजेशन आज के डेट में आप सुनते हो ना, जैसे इसरो हो गया, डीआरडीओ हो गया, बीडीएल हो गया, बीईएमएल, उनके Foundation, उनके रिसर्च में काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है इसने। और आप देख सकते हैं इस तरह के कई सारे जो प्रोडक्ट्स हैं वो इनके द्वारा बनाया जाता है, प्रोड्यूस किया जाता है। और यहां पर भी आप देख पाओगे टैंक्स हो गए, आर्मर्ड पर्सनल कैरियर्स हो गए, माइन प्रोटेक्टेड व्हीकल्स हो गया, कई सारी चीजें, मतलब ओवरऑल आप यूँ समझिए कि डिफेंस रिलेटेड जो भी कुछ है वो बनाया जाता है। तो यहाँ पर सरकार ने यह निर्णय लिया था, काफी मतलब एक दो साल से इसकी चर्चा चल रही थी कि हम इसको कॉर्पोरेटाइजेशन करना चाहते हैं Ordnance Factory Board का। तो कॉर्पोरेटाइजेशन का मतलब क्या होता है? देखो सिंपल अर्थ है, आपने PSUs के बारे में सुना होगा, महारत्ना कंपनीज के बारे में सुना होगा, BHEL आपने सुना होगा। तो बेसिकली क्या होता है ना कि वहाँ पर उनको ज्यादा फ्रीडम दिया जाता है, ऑपरेशनल फ्रीडम दिया जाता है। जैसे एक कॉर्पोरेट काम करती है, एक प्राइवेट कंपनी काम करती है, कुछ वैसा ही आपको यहां पर देखने को मिलेगा। लेकिन हां, इसका जो शेयर है, जो मेजॉरिटी होल्डर है, वो आपका सरकार ही रहेगी। वैसे अगर आप देखोगे ये जो सात नए PSU बनाए जा रहे हैं पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग, उसका अभी 100% ओनर तो भारत सरकार ही है, लेकिन मे भी हो सकता है कि आगे चलकर उसका शेयर बेच दिया जाए, तो यहां पर उसको स्टॉक मार्केट पर भी लाया जाएगा, आईपीओ निकाले जाएंगे, वो बात की बात है, अभी उसकी चर्चा नहीं चल रही है, लेकिन एक कदम आप कह सकते हो उसकी तरफ है। तो बेसिकली आप यूं समझिए कि इसके अंदर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स होंगे, मतलब सरकार का जो नियंत्रण है उसको थोड़ा कम करके यहां पर जो ऑटोनॉमी देनी है उस कंपनी को खुद से चलाने के लिए, खुद से अपने आप को आत्मनिर्भर आप कह सकते हो, वो यहां पर करने की कोशिश की जा रही है। और इसी को कहते हैं कॉर्पोरेटाइजेशन, ताकि अच्छे से ग्लोबली यहां पर जो कंपनी है वो कंपीट कर सके। अब देखिए यहां पर क्वेश्चन आता है कि ये जो 41 फैक्ट्रीज हैं इसको किसके अंदर डाला जा रहा है, सात नए एंटिटीज में। तो ये है आपका डिफेंस के पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग जो है वो आपको देखने को मिलेगा। अब ये कौन कौन से हैं ये आप देख सकते हो, सेवन जो नए PSUs हैं, म्यूनिशंस इंडिया लिमिटेड हो गया, आर्मर्ड व्हीकल्स निगम लिमिटेड हो गया, advanced weapon and equipment India limited, troop comfort limited, Yantra India limited, India Optel limited और ग्लाइडर्स इंडिया लिमिटेड। ये सात नए PSUs जो हैं इसी के अंदर कई ये जितनी भी फैक्ट्रीज हैं उसको डाला जा रहा है। और इसके अलावा यहां पर और भी कई सारी चीजें हैं जो शायद इन फैक्ट्रीज के अंदर नहीं, ये जो PSUs हैं उसमें नहीं डाला जा सकता था, तो वो सारी चीजों को क्या किया जाएगा, जो डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस प्रोडक्शन है डिफेंस मिनिस्ट्री के अंदर, डायरेक्टर डायरेक्टरेट ऑफ ऑर्डिनेंस, उसके अंदर इसको डाला जा रहा है। बाकी जो चीजें उसके PSUs में नहीं आ सकती हैं। इसके अलावा जो सबसे बड़ा प्रश्न था कि वो सत्तर हजार जो एम्प्लॉयज हैं उनका क्या होगा, तो देखिए ये जितने भी एम्प्लॉयज हैं उनको अल्टीमेटली किस में आना होगा, ये सात नए PSUs में आना होगा। लेकिन अब क्योंकि ये कॉर्पोरेटाइजेशन हो रहा है तो एक प्रॉपर एग्रीमेंट और सारी चीजों के माध्यम से होगा। अब इसके लिए क्या कहा जा रहा है कि एक प्रॉपर सर्विस कंडीशन होना चाहिए, मतलब जो एम्प्लॉयज हैं उनके बेनिफिट्स क्या हैं, क्या पेमेंट मिलेगा, तो ये सब कुछ होना चाहिए। लेकिन साथ ही साथ ये भी ध्यान रखिएगा कि जो नया यहां पर एग्रीमेंट होगा, जो भी कुछ होगा, वो पहले वाले से इंफीरियर नहीं हो सकता, उससे नीचे नहीं हो सकता। अगर किसी को सैलरी ऑलरेडी एक लाख मिल रही है तो नए वाले एग्रीमेंट के तहत उसको एक लाख से ज्यादा ही होगा। कहने का मतलब कि सरकार ने यहां पर यह बोला है कि आप जितने भी जो एम्प्लॉयज हैं वो नए सेवन नए PSUs के अंदर आएंगे तो वहां पर उनका जो सर्विस कंडीशन है वो कम नहीं हो सकता, आप उसको भले ही बढ़ा सकते हो। और इसके लिए यहां पर सरकार कह रही है कि जो डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस प्रोडक्शन है वो एक कमेटी को एस्टैब्लिश करेगी।
ताकि एक अट्रैक्टिव पैकेज जो है वो एम्प्लॉयज के लिए बनाया जा सके। तो ये भी आपको यहां पर ध्यान रखना है। अब क्वेश्चन आता है कि ये जो भी कुछ किया गया है इसका क्या कोई रिकमेंडेशन आया था? देखिए पिछले 20 वर्षों से इसकी थोड़ी बहुत आपको चर्चा देखने को मिलेंगी। बहुत सारे हाई लेवल कमिटीज बनाए गए थे जिन्होंने कहा था कि यहां पर अगर हमें सेल्फ रिलायंस बनना है डिफेंस प्रोडक्शन में तो कहीं ना कहीं हमें कॉर्पोरेटाइजेशन की तरफ जाना पड़ेगा। जैसे कि कुछ कमिटीज के बारे में मैं आपको बताऊं, टी के एस नायर कमिटी 2000 में, Vijay Kelkar committee defence reform से रिलेटेड था 2005, फिर 2015 में, फिर जो फोर्थ कमिटी था वो था lieutenant general DB Shekatkar committee, I am sure आपने सुना होगा। इन्होंने बेसिकली कई सारे सवाल खड़े किए थे। जो परफॉर्मेंस एडिट ऑडिट होता है, ये जो कंपनी जिस तरह से परफॉर्म कर रही है उसमें सवाल खड़े किए थे और इसी की वजह से यहां पर इनको कॉर्पोरेटाइजेशन की तरफ रिकमेंड किया गया था। तो यहां पर अब क्वेश्चन ये आता है कि आखिरकार क्या जरूरत पड़ी, उसमें प्रॉब्लम क्या थी, यहां पर उसको अगर आप समझ जाओगे तो कहीं ना कहीं चीजें जो हैं वो क्लियर हो जाएंगी। देखिए सबसे पहला जो प्रॉब्लम बताया जा रहा था कि Ordnance Factory Board के साथ कि जो मॉडर्न एज रिक्वायरमेंट है डिफेंस के अंदर उसके हिसाब से ये इनकंसिस्टेंस है, वैसा जैसा प्रोडक्शन करना चाहिए था शायद वो लोग नहीं कर रहे थे और ये एक बड़ा कारण बताया जा रहा था। इसके अलावा यहां पर यह भी था कि इनके पास जो भी प्रॉफिट वगैरह होता था वो रिटेन नहीं कर पाते थे, फर्दर लगा नहीं पाते थे बिजनेस में। लेकिन अब कॉर्पोरेटाइजेशन हो जाएगा तो कंपनी की तरह वर्क करेंगे और जो भी प्रॉफिट आएगा और फिर प्रॉफिट को फर्दर ये लोग इन्वेस्ट कर सकते हैं, तो ये आपका हो जाएगा। तीसरा है that will provide operational freedom. अक्सर सरकार का दखलंदाजी रहता था उसके अंदर, कई सारी चीजें होती थी, वो सारी चीजें अब यहां पर हट जाएंगी और जो ऑपरेशनल फ्रीडम और फ्लेक्सिबिलिटी है किसी कंपनी को मिलनी चाहिए ग्लोबली मार्केट में कंपीट करने के लिए, वो यहां पर अब इन PSUs को दे दिया जाएगा। और जो एक बहुत बड़ा इशू आया था इनफैक्ट वो था क्वालिटी इशू। मतलब इनके द्वारा ऑर्डिनेंस फैक्ट्री के द्वारा जो गुड्स प्रोड्यूस किए जा रहे थे डिफेंस से रिलेटेड, उसके अंदर क्वालिटी के बहुत सारे इश्यूज आ रहे थे। और ये खुद यहां पर जो आर्मी है उन्होंने इसके बारे में बताया कि हमें कई सारे कैजुअलिटीज देखने को मिली हैं। 403 एक्सीडेंट्स हुआ है पिछले 6 वर्ष में, जिसमें 27 सोल्जर्स की मृत्यु हुई है, 960 करोड़ रुपए यहां पर लॉस हुआ है। और इसकी जो अकाउंटेबिलिटी है, पुअर क्वालिटी ऑफ प्रोडक्शन है, इसकी जिम्मेदारी किसी के ऊपर नहीं आ पाती। तो कहीं ना कहीं ये करके जो क्वालिटी है डिफेंस प्रोडक्शन का वो इंक्रीज करने की बात कही जा रही है। तो ये कुछ कारण बताए गए हैं, I hope कि आप समझ रहे होंगे। लेकिन जाहिर सी बात है जो Ordnance Factory Board है वो इस चीज को नहीं मानता। उनका कहना है कि नहीं, ये जो असेसमेंट किया गया है आर्मी के द्वारा वो गलत है, वो एक पूरा अलग मामला है। लेकिन डेफिनेटली क्वालिटी इशू को लेकर यहां पर कंसर्न हो रहा था। लेकिन यहां पर क्वेश्चन आता है कि एम्प्लॉयज क्या क्या कंसर्न है, जो लोग काम कर रहे हैं इसमें, आ, उनके द्वारा इनफैक्ट पिछले साल मुझे याद है कि धरना भी दिया गया था, प्रोटेस्ट भी कर रहे थे कि नहीं हम इसको कॉर्पोरेटाइजेशन की तरफ नहीं बढ़ने देंगे। तो सबसे पहला कंसर्न है कि ये प्राइवेटाइजेशन की तरफ धकेला जा रहा है। जैसा मैंने बताया कि ये कंपनी की तरह काम करेगी, आगे चलकर सरकार इसके शेयर्स भी बेच सकती है, तो ये एक कंसर्न है एम्प्लॉयज की तरफ। दूसरा, इसकी वजह से जाहिर सी बात है जॉब लॉस भी जा सकता है, जितनी भर्तियां करनी चाहिए शायद वो नहीं की जाएंगी। फिर तीसरा है यहां पर कि डिफेंस इंडस्ट्री के अंदर ये जो कॉर्पोरेट एंटिटी है वो कहीं ना कहीं सर्वाइव नहीं कर पाएगा। ये एक यूनिक मार्केट है, जो डिफेंस प्रोडक्शन है वो एक यूनिक मार्केट है। यहां पर काफी लंबा समय लॉन्ग गैप हो जाता है, ऑर्डर नहीं मिलते हैं, एक साथ ऑर्डर आता है। तो ये, ये डिफेंस प्रोडक्शन को आप दूसरी कंपनी की तरह कंपेयर नहीं कर सकते। जैसे कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया हो गया या फिर रिलायंस हो गया, ये अलग कंपनीज हैं और जो, जो डिफेंस का प्रोडक्शन होता है उनका एक अलग तरह का काम होता है। तो एम्प्लॉयज का कहना है कि आप उसको दोनों को कंपेयर नहीं कर सकते और इसलिए कहीं ना कहीं जो कॉर्पोरेट एंटिटी बनाने की कोशिश की जा रही है वो यहां पर इस एनवायरनमेंट में सर्वाइव शायद ना कर पाए। तो ये ओवरऑल कॉन्टेक्स्ट है दोस्तों। आई होप कि जो भी यहाँ पर डिसीजन लिया गया उसके जितने भी पहलू थे मैंने बहुत शॉर्ट में आपको सब कुछ बताने की कोशिश की है। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आपके लिए, जैसे मैंने बताया कि सेवन हंड्रेड, 1712 से इसकी शुरुआत होती है, यहाँ पर first ordnance factory in West Bengal. और बेसिकली ये जो पहला फैक्ट्री था ना ऑर्डिनेंस फैक्ट्री का, ये गन पाउडर फैक्ट्री था, गन पाउडर का मैन्युफैक्चरिंग किया जाता था। क्या आप बता सकते हो कि इसके अंदर कौन सा देश इन्वॉल्व था, कौन सा कंट्री इसको बनाने में, स्टैब्लिश करने में इन्वॉल्व था? इसका राइट आंसर है, आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही आंसर। और मैं कई सारे एमसीक्यूज यहाँ पर डालता रहता हूँ स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ यूपीएससी या फिर किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो सिंपली आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर लीजिए और वहां पर जाकर जितने कोर्सेज हैं आप उसको अवेल कर पाएंगे। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.